So hey guys, again I am back with a new video and a new concept. So आज इस वीडियो के अंदर मैं दो टर्म्स के बारे में बात करने वाली हूँ और वो दो टर्म्स हैं, the first one is columns of Bertini and the second one is the duct of Bellini. इन दोनों में क्या सिमिलरिटी और क्या डिफरेंस, सो आज इस वीडियो के अंदर हम डिस्कस करने वाले हैं। सो, सबसे पहले जो सिमिलरिटी ये है कि ये दोनों ही चीज़ें किडनी के अंदर होती हैं। आपने जब किडनी का स्ट्रक्चर पढ़ा होगा तो आपने पढ़ा होगा जो आउटर साइड होती है उसको हम कहते हैं किडनी की कॉर्टेक्स, और जो बीच में पिरामिड्स बने होते हैं उनको हम बोलते हैं मेड्यूला। तो इन पिरामिड्स के बीच में जो कॉलम्स बने हैं जहां पर कॉर्टेक्स एक्सटेंड कर रही है इनटू द मेड्यूला, उसको कहा जाता है कॉलम्स ऑफ वर्टिनी या columns of Bertin. Now the second one is what is duct of Bellini. Duct of Bellini is basically the distal part of the collecting duct. आप सबने डायग्राम में तो देखा ही होगा कलेक्टिंग डक्ट कहाँ पर है। सो, इसका सबसे दूर वाला जो पार्ट होता है उसको हम कहते हैं डक्ट ऑफ बेलिनी। सो आप बताओ क्लियर हुआ कॉन्सेप्ट? वीडियो कैसा लगा ये आप मुझे बता सकते हो through your comments in the comment section and also through likes. Tell me some more scientific terms जिससे कि मैं उन टर्म्स पर भी वीडियोस बना सकूं।